Himachal प्रदेश के Chamba में ऊंचाई वाले इलाकों में देर रात जमकर हिमपात हुआ है। आपको बता दें कि दो से तीन फीट तक यहां पर बर्फबारी हुई है। वहीं निचले इलाकों में यहां पर बारिश हुई है और दूसरी तस्वीर आप नारकंडा की देख पा रहे हैं, वहां पर भी ताजा हिमपात हुआ है। हालांकि तापमान में गिरावट दर्ज की गई है, लेकिन सैलानियों के लिए अच्छी खबर है और Chamba में भी ऊपरी इलाकों में बर्फबारी हुई है। आपको बता दें कि Chamba जिले के डेढ़ दर्जन पहाड़ों पर हिमपात हुआ है। बारिश और बर्फबारी से आम लोग और किसान खुश हैं। वहीं शिमला जिले के नारकंडा, चांशल घाटी और आसपास के क्षेत्रों में बर्फ की सफेद चादर बिछ गई है। प्रदेश में क्रिसमस के बाद नए साल पर कुदरत ने बर्फबारी का ऐसा तोहफा दिया है कि हर किसी के चेहरे खिल गए हैं। आपको बता दें कि नए साल पर आए सैलानियों ने नारकंडा में बर्फ का खूब आनंद लिया है। वहीं पर्यटन विभाग भी इस बर्फबारी के बाद राहत की सांस ले रहा है। तो Himachal में एक बार फिर से मौसम का मिजाज बदल गया है। एक बार फिर से ताजा बर्फबारी Himachal में हुई है। दो तस्वीरें आप देख पा रहे हैं। Chamba में भी ताजा बर्फबारी हुई है, वहीं शिमला के नारकंडा में भी ताजा बर्फबारी हुई है। किसान खुश हैं। हालांकि स्थानीय लोगों के लिए थोड़ी दिक्कतें जरूर सामने आ रही हैं, लेकिन टूरिज्म के लिहाज से जो पर्यटन कारोबारी हैं वो भी खासे खुश नजर आ रहे हैं। और मोहित प्रेम शर्मा मेरे सहयोगी मेरे साथ लगातार बने हुए हैं। मोहित, एक बार फिर से न्यू ईयर पर ताजा बर्फबारी हुई है और यह भी कहा जा रहा है कि कल और परसों भी बर्फबारी हो सकती है। मौसम विभाग की तरफ से क्या कुछ कहा जा रहा है?
देखिए मोनिका, निश्चित रूप से यहाँ पर क्योंकि पहले ही संभावना जताई गई थी कि न्यू ईयर पर बर्फबारी हो सकती है, तो जो है वो कुफरी में हल्की बर्फबारी हुई है, एक से डेढ़ सेंटीमीटर हुई है। लेकिन जो जो बर्फबारी जो है जिसकी अब जो है संभावना जताई जा रही है वो कल से जो है मौसम बन जाएगा, यानी वेस्टर्न डिस्टर्बेंस एक, एक बार फिर से सक्रिय हो रही है Himachal प्रदेश में, और चार, पाँच और छः को जो है ऊपरी इलाकों में और मध्यवर्ती इलाकों में बर्फबारी हो सकती है। लाइट टू मॉडरेट यानी हल्की बर्फबारी जो है वो इन इलाकों में जो है वो हो सकती है मौसम विभाग की संभावना के मुताबिक। जबकि जो मैदानी इलाके हैं प्रदेश के, वहां पर बारिश होने की संभावना है पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के कारण। तो कुल मिलाकर के एक बहुत बड़ी सौगात जो अगर सैलानी यहां पर आए हैं और उन्हें बर्फबारी के दीदार हो जाएं, क्योंकि नया साल जिस दिन था उस दिन बर्फबारी नहीं हुई, तो कई सैलानी जो है वो नया साल मनाकर गए हैं यहाँ पर। हालांकि जो है खूब इंजॉय किया है उन्हें, कहीं ना कहीं मायूसी थोड़ी बहुत थी कि बर्फबारी जो है वो नहीं हुई है। तो उनकी ये जो उम्मीद है और सपना है, एक बार फिर से अगर मौसम विभाग की जो संभावना है वो सटीक बैठती है तो वो पूरा हो सकता है।
जी
और ऐसे में कहीं ना कहीं ये एक सपना रहता है सैलानियों के लिए खासतौर पर कि बर्फ की जो बर्फ जब गिर रही हो आसमान से, यानी स्नोफॉल हो रहा हो, हिमपात हो रहा हो, तो उसे देखने का एक अलग ही मंजर और एक अलग ही खुशी जो है वो हर सैलानी के मन में होती है।
बिल्कुल बिल्कुल, तो न्यू ईयर पर भी कुदरत की सौगात जो है वो सैलानियों को मिल गई है। बर्फबारी एक बार फिर से Himachal में हुई है और मौसम विभाग की तरफ से ये कहा जा रहा है कि कल या परसों में भी वहां पर बर्फबारी हो सकती है। मोहित, फिलहाल इस तमाम जानकारी के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।